संकेत जो है वो ये सूचना देता है कि माँ लक्ष्मी का जल्दी आपके घर में आगमन होने वाला है। माता लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है। हिंदू धर्मशास्त्र और पुराणों में बताया गया है कि अगर किसी पर माँ लक्ष्मी की कृपा हो जाती है तो उसके समस्त दुख दूर हो जाते हैं, उसे धन वैभव की कमी कमी नहीं रहती। लेकिन लक्ष्मी जो होती है वो चंचल स्वभाव की होती है। लक्ष्मी एक जगह कहीं अस्थायी रूप से नहीं रह सकती। ऐसी मान्यता है कि माँ लक्ष्मी के आगमन से पहले वह कुछ संकेत देती है, जिनके जरिए धन की लाभ की जानकारी होती है। आइए आज हम आपको बताते हैं कि माँ लक्ष्मी के आगमन के सूचक कौन-कौन संकेत हैं। माँ लक्ष्मी का वाहन उल्लू है। कहते हैं कि उल्लू के आसपास दिखने पर यह समझना चाहिए कि माँ लक्ष्मी प्रसन्न है और वह जल्द ही आगमन करने वाली है, जल्द ही घर में आने वाली है। हरियाली समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। अगर आपके घर के पास अगर हरियाली बढ़ गई है या फिर हरी चीज आपको आकर्षित करने लगी है तो समझना चाहिए कि माँ लक्ष्मी की कृपा होने वाली है। इसके अलावा अगर आपको कोई घर के बाहर झाड़ू लगाते हुए अक्सर दिखने लगे तो समझिए कि आपकी किस्मत जल्दी ही बदलने वाली है। सुबह उठकर शंख की आवाज़ सुनाई देना भी शुभ संकेत माना गया है। इसके अलावा लेन देन के वक्त हाथ से अगर पैसा गिर जाए तो समझिए कि माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा होने वाली है। ऐसी ऐसी भी मान्यता है कि अगर सुबह सो के उठते हैं उसके बाद कोई भिखारी दिख जाए तो समझना चाहिए कि धन लाभ होने वाला है। तो बोलिए जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी।